हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है फ्राइडे 27 अगस्त 9:28 हो चुका है और निफ्टी भी यहाँ से फॉल कर रहा है। अभी तक अपनी एंट्री एल्गो की अभी कोई भी एंट्री नहीं हुई है। तो ये देख सकते हो, ये पोजीशंस कल वाली पोजीशंस है, आज की अभी एंट्री होने वाली है। ये अपना टर्मिनल भी ओपन है, यहाँ भी अभी कोई ऑर्डर नहीं प्लेस हुआ है एंड यहाँ भी अभी तक कोई ऑर्डर नहीं है। तो जस्ट अब एंट्री होगी, थोड़ा सा वेट करते हैं। निफ्टी आज फॉल करने लग गया है ओपन होने के साथ ही, बैंक निफ्टी भी फॉल कर रहा है। एंड दोस्तों अपनी एंट्री हो चुकी है सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड के स्ट्रेडल में। फ़िलहाल के लिए फॉल जो है काफ़ी बड़ा है, यहाँ पे एंट्री हो गई है और अभी थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे प्रॉफिट भी मिलना स्टार्ट हो चुका है। प्राइस अगर देखें तो अपना सेल हुआ है, ये सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड का कॉल है, ये सेल हुआ है एट्टी फाइव में, ये हुआ है ट्रिपल वन में। प्राइस एक बार मैं चेक कर लेता हूँ सभी में सेम है या अलग है। इसमें भी सेम, ऑलमोस्ट सेम प्राइस पे ही सारे अकाउंट में एग्जीक्यूट हुए हैं। Eighty six and one zero nine, okay ठीक है, एंटर हो चुका है अपना। और अभी फॉल ये आज काफ़ी ज़्यादा कर रहा है, एक्चुअली हंड्रेड पॉइंट्स का फॉल लगभग आ चुका है यहाँ पे।
ठीक है, देखते हैं जैसा होगा अपना सिस्टम मैनेज कर लेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी फ़िलहाल के लिए थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट चल रहा है अकाउंट्स में, यहाँ पे थोड़ा प्रॉफिट है, यहाँ भी सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। और टोटल आज अकाउंट जो अपना ट्रेड ट्रेड होने वाला है, एक ये है दो लॉट में ट्रेड हो रहा है इसमें, एक इसमें भी दो लॉट में ट्रेड होगा, यहाँ पे पाँच लॉट में, यहाँ पे आठ लॉट में, इसमें दो लॉट में। और ये एक अकाउंट में एक्चुअली टेस्टिंग के लिए लगा हुआ है तो इसको अपन काउंट नहीं करेंगे, ये ऑफलाइन में चल रहा है तो इस ये सिर्फ टेस्टिंग के लिए चल रहा है आज। और टोटल कैपिटल अपना साढ़े सोलह लाख के आसपास यूज होगा और पीएनएल अभी फ़िलहाल के लिए हमारा दो हज़ार पॉजिटिव में है। और निफ्टी यहाँ से अगर थोड़ा बहुत रिकवर आता है तो अपनी रेंज में आ जाएगा सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड के आसपास में, और अगर फॉल करता है तो शायद अपना पुट में स्टॉप लॉस हिट हो जाए आज के लिए। चलिए जैसा होगा फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ, लेट्स वेट. एंड दोस्तों अभी दस बज गया है और क्या वॉलेटिलिटी है ये निफ्टी में <laughs> ये आप देख सकते हो। ओपन हुआ करीब साढ़े छः सौ के आसपास में इसमें इसने टॉप लगाया एंड लो लगाया इसने करीब पाँच सौ साठ, ऑलमोस्ट नाइन्टी पॉइंट्स का फॉल। और यहाँ से फिर इसने टॉप मारा है छः सौ तीस के आसपास। तो इस तरह की वॉलेटिलिटी में अगर सही से एंट्री ना हो सही जगह पे तो लॉस भी बड़ा हो सकता है, बट ठीक है हमारी एंट्री परफेक्ट थी। अभी फ़िलहाल के लिए ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है अपने को ऑल ओवर। सारे अकाउंट अभी पॉजिटिव में चल रहे हैं। ये यहाँ पे है दो लॉट वाला, इसमें ग्यारह सौ का प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ भी ग्यारह सौ, ये पाँच लॉट वाला है इसमें सत्ताईस सौ, ये आठ लॉट में है यहाँ पे फोर्टी सिक्स, इसमें दो लॉट में यहाँ बारह सौ का प्रॉफिट चल रहा है। ये टेस्टिंग अकाउंट है, इसको हम काउंट नहीं करते हैं। यहाँ भी पाँच छः सौ का प्रॉफिट चल रहा है, इसमें एक लॉट में पेपर ट्रेड के लिए समझ लो चल रहा है ये। तो ओवरऑल अभी तक ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट है। और इसने यहाँ से ऊपर की तरफ मूव किया था तो कॉल साइड में शायद अपना स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। अगर ये हाई को क्रॉस करके और ऊपर जाता है तो हमारी पोजीशन जो इसमें कॉल वाला सेल हुआ रख हो रखा है इसमें स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। बट फ़िलहाल के लिए अभी सेम पोजीशन चल रही है, अभी तो कोई चेंजेस नहीं हुआ है। तो अगर कुछ चेंजेस होता है फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ। तो दोस्तों निफ्टी ने ये वाला टॉप क्रॉस कर दिया और फाइनली अपना कॉल में स्टॉप लॉस हिट हो चुका है सारे अकाउंट में। ये आप देख सकते हो कॉल वाला हमारा जीरो हो चुका है। यहाँ भी सब अकाउंट में कॉल का स्टॉप लॉस हिट हो गया और वो पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो चुकी है। ठीक है, पुट वाला हमारा अभी तक कंटिन्यू है एंड अभी फ़िलहाल के लिए अपना प्रॉफिट जो है आठ नौ हज़ार के आसपास चल रहा है। पुट वाली पोजीशन अभी तक अपनी रनिंग में है। ये अकाउंट है, यहाँ पे भी अभी कॉल जो अपना स्क्वायर ऑफ हो चुका है, इसमें चौबीस सौ का लॉस बुक हुआ है और लगभग अभी भी एक हज़ार का प्रॉफिट हमें चल रहा है।
तो देखते हैं अभी पुट को कंटिन्यू करके रखा हुआ है अपने सिस्टम ने, इसको अब कहाँ पे एग्जिट होता है, कहाँ पे री एंट्री वगैरह होगा, फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ। एंड दोस्तों पोजीशंस यहाँ पर अपनी चेंज हो चुकी है। निफ्टी का मूवमेंट देख सकते हो आप, इधर कहीं पे हमारी एंट्री हुई थी 580 के आसपास में, जब मार्केट फॉलो हो रहा था उस टाइम हमने एंटर किया था। एंड वहाँ से थोड़ा सा नीचे आया, उसके बाद इसने रिवर्स किया एंड यहाँ कहीं पे हमारा कॉल का स्टॉप लॉस हिट हो गया ये वाली कैंडल में। एंड कॉल का स्टॉप लॉस हिट होने के बाद इसको हमने यहाँ तक ट्रेल किया पुट को, एंड जैसे ही पुट कवर हुआ अपनी एंट्री नई स्ट्रेडल में हो चुकी है। तो पोजीशंस अपनी ये है, कॉल हमारी पहले निकल गई थी, उसमें यहाँ पे दो लॉट में ट्रेड हो रहा है। कॉल में ऑलमोस्ट छब्बीस सौ का लॉस बुक हुआ था। पुट वाली पोजीशन जो है उसमें चार हज़ार के आसपास में प्रॉफिट बुक हुआ है। और अभी फ़िलहाल के लिए नई एंट्री हो चुकी है सिक्सटीन सिक्स फिफ्टी के स्ट्रेडल में, जिसमें कि अभी कुछ हमें लॉस चल रहा है। सो ओवरऑल पोजीशन अभी टोटल ग्यारह से बारह के बीच में चल रहा है। एंड ये एंजल का अकाउंट है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड का स्ट्रेडल अपना कंप्लीट हो चुका है और अभी एंट्री हो चुकी है सिक्स फिफ्टी वाले में। ये सिक्स फिफ्टी का कॉल है एंड ये सिक्स फिफ्टी का पुट है और सेम पोजीशन यहाँ पर भी चल रही है। सिक्स फिफ्टी का कॉल एंड पुट रनिंग में है। यहाँ भी ऑलमोस्ट ग्यारह सौ के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। तो निफ्टी में अगर इस तरह का मूवमेंट आ जाए तो जो स्ट्रेडल में काम करते हैं उनके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। बट अपनी कंडीशंस इस हिसाब से डिफाइंड है कि अगर निफ्टी किसी एक डायरेक्शन में भी मूव करने लग जाए तो भी अपना पोजीशन जो है प्रॉफिट में रहते हैं। तो इसी वजह से अपने को यहाँ पर कोई लॉस नहीं दिख रहा है अभी फ़िलहाल के लिए। टोटल अभी ग्यारह हज़ार के आसपास प्रॉफिट में चल रहे हैं और सारे अकाउंट अभी पॉजिटिव में है। यहाँ पर भी तैंतीस सौ का प्रॉफिट चल रहा है। एक मिनट, इसमें एंट्री हुई या नहीं हुई एक बार मैं देख लेता हूँ। सारे अकाउंट में एंट्री हो चुकी है। एक्चुअली tradetron में थोड़ा बहुत कभी कभी लेट अपडेट होता है, बट अकाउंट्स में ऑर्डर तुरंत लग जाते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो अभी फ़िलहाल के लिए पोजीशन चल रही है, उसके बाद कुछ चेंज होता है फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ। एंड दोस्तों टाइम हुआ अभी इलेवन फिफ्टी एंड यहाँ पर अपना एक और स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। और अभी निफ्टी का मूवमेंट आप देख सकते हो, मॉर्निंग में पहले इतना बड़ा फॉल किया इसने एंड उसके बाद इसने कम्प्लीटली ऊपर की तरफ भागना शुरू कर दिया। और पहले मॉर्निंग में एंट्री हुई थी सिक्स हंड्रेड वाले स्ट्रेडल में, जो कि इधर कहीं आके कवर हो गया था अपना, उसमें प्रॉफिट में क्लोज हुआ था। एंड यहाँ पे हमारी एंट्री हुई थी सिक्स फिफ्टी के स्ट्रेडल में, जो कि यहाँ से सीधा ही ऊपर की तरफ चला गया और यहाँ पे भी हमारा सिक्स फिफ्टी का स्ट्रेडल क्लोज हो चुका है। ओवरऑल पोजीशन अगर देखें तो ये सिक्स हंड्रेड का स्ट्रेडल है, जिसमें कि हमें मॉर्निंग में करीब पंद्रह सौ के आसपास प्रॉफिट बुक हुआ था दो लॉट से। एंड उसके बाद इसमें एंट्री हुई सिक्स फिफ्टी में, जहाँ की हमें लॉस बुक हुआ है ऑलमोस्ट तेरह सौ के आसपास में। ये लॉस एक्चुअली इतना नहीं होना चाहिए था, क्योंकि प्रीमियम जो है ज़्यादा आज इंक्रीज हो रहे हैं, शायद यहाँ पे वोलेटिलिटी वगैरह बढ़ चुकी है इस वजह से, तो इस वजह से यहाँ पे हमें लॉस हुआ है। और अभी फ़िलहाल अपनी एंट्री होगी सिक्सटीन सेवन हंड्रेड के स्ट्रेडल में, जिसमें कि ऑलमोस्ट हम कॉस्ट टू कॉस्ट अभी चल रहे हैं। ओवरऑल पी एन एल अपना ऑलमोस्ट ब्रेक इवन पे है और ये थर्ड एंट्री हो चुकी है।
तो इसके बाद और एंट्री नहीं होगी। अगर ये वाली पोजीशन अपनी रह जाती है एंड ऑफ द डे तक, इसी को कंटिन्यू करेंगे। अगर इसमें कहीं पे स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो इसको क्लोज करके आज का काम वहीं पे बंद कर देंगे। तो फ़िलहाल के लिए ये चल रहा है, ये एंजल का अकाउंट है, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। यहाँ पे साढ़े तीन सौ का प्रॉफिट चल रहा है। ये फिनवेसिया में करीब दो सौ ढाई सौ के प्रॉफिट प्रॉफिट चल रहा है। एंड इधर सारे अकाउंट में ठीक ठाक अभी ब्रेक इवन पे चल रहे हैं, कोई ज़्यादा इसमें कोई लॉस वगैरह नहीं हुआ या कोई अपने को घबराने वाली बात है नहीं, ठीक है। अपना सिस्टम अच्छा है, इसको अच्छे से हैंडल कर रहा है। इस तरह का बिहेवियर जब होता है मार्केट का तो थोड़ा आपको तकलीफ़ दे सकता है, बट यहाँ पर अभी तक अपने को कुछ ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है नहीं। ऑलमोस्ट हम कॉस्ट पे बैठे हुए हैं। अगर इसमें स्टॉप लॉस भी जाता है या कुछ बड़ी स्पाइक यहाँ से और आती है तो भी अपना ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट फाइव परसेंट या उससे कम अपना स्टॉप लॉस लेके ये सिस्टम अपना क्लोज हो जाएगा आज के लिए। और अगर मार्केट थोड़े रेंज में रह जाता है एक दो घंटे के लिए तो यही स्ट्रैडल अपने को कुछ ना कुछ प्रॉफिट दे के जाएगा आज। चलिए अभी बारह बजा है, तीन घंटे का टाइम है अभी मार्केट को, देखते हैं क्या होता है कैसे होता है। और निफ्टी फ़िलहाल आज के लिए थोड़ा अजीब ही मूड में है, देखते हैं, मैं आपको अपडेट करता हूँ फिर। हेलो दोस्तों, इट्स वन फोर्टी और निफ्टी दो घंटे से अपने इसी सेवन हंड्रेड की रेंज में घूम रहा है। यहीं कहीं पे हमारी एंट्री भी हुई थी सेवन हंड्रेड के स्ट्रैडल में, लेकिन उसका कुछ खास अपने पीएनएल पे कुछ असर देखने दिख नहीं रहा है, कोई यहाँ पे प्रॉफिट हमें मिल नहीं रहा है अभी फ़िलहाल के लिए। पोजीशन अपनी सेम चल रही है, सिक्सटीन सेवन हंड्रेड का स्ट्रैडल अभी रनिंग में है और अकाउंट अभी ऑलमोस्ट ब्रेक इवन पे चल रहे हैं, छोटा मोटा प्रॉफिट चल रहा है सभी में। एक्चुअली आज मार्केट साफ कहना चाह रहा है कि वो आज हमारे फेवर में नहीं है, क्योंकि मॉर्निंग से इस तरह की मूवमेंट हो रही है, प्लस अपने रेंज में होने के बावजूद भी प्रीमियम डीके नहीं हो रहा है, हमें कोई प्रॉफिट देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो ऐसा दिन जब होता है उस दिन अपने लिए सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है कि अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। आपका लॉस जिस दिन मार्केट आपके फेवर में नहीं हो उस दिन आपका लॉस आपके कंट्रोल में होना चाहिए। आपका लॉस अगर उस दिन आपके कंट्रोल से बाहर हो गया तो आप परफेक्टली अगले दिन ट्रेड नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो रिस्क मैनेजमेंट आपका प्रॉपर होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आज यहाँ पे हमें लग रहा है कि आज मार्केट हमारे फेवर में नहीं तो मैं अपनी पोजीशन क्लोज कर दूँ, ऐसा भी नहीं है। पोजीशंस हम पूरा अपने रूल के हिसाब से कंटिन्यू करेंगे, जो अपने रूल्स हैं उसको पूरा एंड तक फॉलो करेंगे। बट हमारा रिस्क मैनेजमेंट इस हिसाब से डिफाइन है कि अगर मार्केट अपने फेवर में नहीं भी जाता है तो भी कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत छोटा मोटा लॉस लेके हम वहाँ से बाहर आ जाएँ। अब यहाँ पे जैसे पोजीशन चल रही है, अब यहाँ से मान लो ये फॉल कर जाता है या अगर ऊपर की तरफ चला चला जाता है और हमारा स्टॉप लॉस हिट जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, यहाँ पे मेरे को आठ दस हज़ार का लॉस हो जाएगा। बट वो लॉस मेरे कंट्रोल में है, उससे मेरे उससे अपने को कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अपना सिक्सटीन लाख का कैपिटल है, एक डेढ़ परसेंट दो परसेंट तक लॉस हम आराम से कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपका सबसे ज़रूरी चीज़ है प्रॉफिट लॉस बाद में आता है। सबसे पहले आप ये देखो कि जिस दिन मार्केट आपके कंट्रोल में नहीं है, जिस दिन आपके फेवर में नहीं चल रहा है, उस दिन आपका लॉस कितना होने वाला है। ये सारी चीज़ें पहले से कैलकुलेशन आपको करनी चाहिए कोई भी strategy वगैरह बनाते हो तो।
तो अभी फ़िलहाल के लिए कॉस्ट पे चल रहे हैं, अभी डेढ़ घंटे का टाइम है अपने पास ऑलमोस्ट। देखते हैं क्या होता है, अगर इसी रेंज में रह जाता है तो शायद कॉस्ट टू कॉस्ट निकलेंगे या छोटा मोटा प्रॉफिट पे निकल जाएंगे आज। और अगर यहाँ से कोई स्पाइक आ जाता है ऊपर या नीचे की तरफ तो अपना स्टॉप लॉस हिट होगा और आज के लिए डे अपना क्लोज हो जाएगा। चलो जैसा होगा फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ, लेट्स वेट। तो दोस्तों अभी तीन पंद्रह हो चुका है और पीएनएल अपना ऑलमोस्ट हज़ार दो हज़ार के माइनस में चल रहा है। आज मार्केट ने लिटरली थका दिया है। आज साढ़े ग्यारह बजे अपनी एंट्री हुई थी एंड अभी मार्केट बंद होने को आ गया है, सेम रेंज में चल रहा है, लेकिन प्रॉफिट आज हमें कुछ भी नहीं मिला यहाँ से। पोजीशन अपनी सेम वही चल रही है सोलह सात सौ वाली। तो ठीक है, होता है कभी-कभी मार्केट आपको नहीं देना चाहता तो आप एक्सेप्ट करो और घर जाओ। यहाँ पे एक एटलीस्ट लॉस नहीं हुआ आज और लॉस बच गया, वो भी एक तरह से प्रॉफिट में ही है। तो ठीक है, ऐसा मोमेंट भी आज इस तरह से अपने फेवर में नहीं था, प्लस टाइम डिके तो बिल्कुल ही नहीं हुआ आज। तो चलो अब इसको एग्जिट करने का टाइम आ गया है, हज़ार दो हज़ार के लॉस में इसको ख़त्म करते हैं आज का काम। हेलो दोस्तों, अभी सारी पोजीशंस अपनी एग्जिट हो चुकी है। टोटल आज अट्ठाईस सौ के आसपास अपना लॉस बुक हुआ है। सारे अकाउंट में छोटा-छोटा लॉस है, यहाँ पे ढाई सौ का, यहाँ पे ढाई सौ का, यहाँ पे आठ सौ, यहाँ पे बारह सौ, यहाँ पे सौ रुपये, यहाँ पे सौ रुपये का आसपास। तो ठीक है, ये एंजल का अकाउंट है, यहाँ पे सौ रुपये लॉस में है। ये फिनवेशिया का एक अकाउंट है, यहाँ पे दो सौ का लॉस है। तो ठीक है, चलता है, ये सब चीज़ें होती रहेगी। आज एक्चुअली में मार्केट अपने फेवर में था, बट उसके बावजूद सुबह हमें प्रॉफिट हुआ। उसके बाद कुछ इसमें ऐसी मूवमेंट आई कि यहाँ से इसके बाद प्रीमियम डीके कुछ हुआ ही नहीं, तो उसकी वजह से यहाँ पे लॉस भी हुआ। और ये इसमें जो हमने पोजीशन बनाई थी सोलह सात सौ वाली में, और मार्केट अभी भी उसी रेंज में है, लेकिन वहाँ पे हमें कुछ भी नहीं मिला आज। तो ओवरऑल आज का दिन यहाँ पे क्लोज होता है, एक छोटा सा लॉस लेके अपना ये वीक आज का क्लोज होता है। अब नेक्स्ट मंडे से ट्रेड करेंगे और कल और परसों छुट्टी है। कल मैं जो अपनी algo trading सीरीज़ की अगली वीडियो है कोडिंग वाली, वो पोस्ट करूँगा। तो चैनल को लाइक कर दें दोस्तों, सब्सक्राइब कर दें।